हेलो फ्रेंड्स, मैं हृदय स्वागत करता हूं आपका अपना यूट्यूब चैनल hridyanandbhardwaj पर। आज दोस्तों हम इस वीडियो में दो बड़ी अपडेट लेकर के आए हैं, जो कि यह अपडेट है वो DGT के द्वारा जारी किया गया है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा। आशा करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी, क्योंकि इस नोटिफिकेशन का बहुत से बच्चे लोग का इंतज़ार था। तो आइए बिना देर के वीडियो को शुरू कर ही लेते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ सकते हैं। तो आइए क्या अपडेट आया है फाइनली देख ही लेते हैं। तो आइए पहले अपडेट क्या है इसके बारे में जान लेते हैं। जैसा कि देख पा रहे हैं यह जो लेटर है वो DGT के द्वारा जारी किया गया है और इसमें क्या अपडेट आई है आइए इसके बारे में जान लेते हैं। यहाँ पर पहले सर्वप्रथम इसका डेट देख लीजिए। यह जो लेटर है कल के डेट में यानी कि 8/4/2022 के डेट में अपडेट हुआ है और यह जो लेटर है government of India ministry of skill development and entrepreneurship director general of training यानी कि DGT. जब इस पीडीएफ को थोड़ा सा स्क्रॉल कीजिएगा तो यहाँ पर देखिएगा सब्जेक्ट में लिखा हुआ है one time relaxation to the trainee for engineering drawing in the altered annual pattern under CTS यानी कि क्राफ्टमैन ट्रेनिंग स्कीम। इसका कहने का मतलब ये हुआ कि एक बार को आपको छूट दी जाती है कौन सी विषय में, ईडी में, और यह जो छूट है बार बार आपको नहीं दी जाएगी। और यह छूट वैसे विद्यार्थी को दिया जा रहा है जिनका एडमिशन जो है एनुअल में हुआ था और जो आईटीआई कर रहे हैं उनकी सेशन के बारे में यहाँ पर नीचे मेंशन किया हुआ है कि यह किन सेशन वालों को छूट दिया जा रहा है। तो जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि ट्रेड थ्योरी में, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में, वर्कशॉप में सभी में ग्रेस मार्क्स दे करके बच्चों लोग को बहुत से बच्चे लोग को पास किया गया, लेकिन उसके अलावा Engineering Drawing में भी बहुत से बच्चे फेल थे, उनको भी अब ग्रेस मार्क्स देने की बात कही गई है इस लेटर में। यह जो बच्चे हैं कौन से सेशन के हैं, तो यह जो बच्चे हैं 18-20 और 19-21, first year and second year of 2 year trade. इसके अलावा 1 ईयर और 6 मंथ ट्रेड 19-20 और 20-21। इसके अलावा 20-22 फर्स्ट ईयर, अभी सेकेंड ईयर का इसका एग्जाम नहीं हुआ है, इसलिए 20-22 फर्स्ट ईयर का जितने भी कैंडिडेट हैं उनको भी अब ग्रेस मार्क्स दे करके पास किया जाएगा। यानी कि अगर इनका मार्क्स 12 से 16 के बीच में है तो उनको 17 मार्क्स दे करके फाइनली पास कर दिया जाएगा। ठीक है, तो कुल मिलाकर कहें कि जो इस तरह के सेशन से बिलोंग करते हैं और उनका जो मार्क्स है 12 से 16 के बीच में है वो फाइनली प्रमोट किए जाते हैं, उनका रिजल्ट जल्द ही अपडेट किया जाएगा। तो ये पहला जो अपडेट थी ग्रेस मार्क्स से संबंधित थी। अब आइए नेक्स्ट अपडेट यानी कि दूसरी सीबीटी एग्जाम से संबंधित है, वो क्या अपडेट आया है उसके बारे में जान लेते हैं।
तो जैसा कि देख पा रहे हैं, सेकंड जो लेटर है वो भी कल ही के दिन में जारी किया गया है, यानी कि 8 अप्रैल 2022 को ही जारी किया गया है। और यह जो लेटर है इसमें सब्जेक्ट अलग है और यह भी जो लेटर है DGT के द्वारा जारी किया गया है। तो यहाँ पर देखिए इसमें जो सब्जेक्ट लिखा हुआ है DGT schedule of special CBT examination for left over regular trainee under annual pattern for session अठारह बीस एंड उन्नीस इक्कीस सेकेंड ईयर, उन्नीस बीस एंड बीस इक्कीस first year six month course. यानी कि इसका कहने का मतलब यह है कि DGT एक स्पेशल सीबीटी एग्ज़ाम कंडक्ट करा रही है, जो किसी कारणवश एग्ज़ाम नहीं दे पाए थे, बहुत से बच्चे छूट गए थे, परेशान चल रहे थे, उनका किसी कारणवश एग्ज़ाम नहीं हो पाया था और लेफ्ट ओवर रेगुलर ट्रेनिंग के लिए अपडेट है, जो कि मैंने सेशन बतलाया अठारह बीस और उन्नीस इक्कीस सेकेंड ईयर और उन्नीस बीस और बीस इक्कीस first year and six month course, इनके लिए यह अपडेट है। इसके बाद पीडीएफ को थोड़ा सा नीचे में आइएगा तो यहाँ पर देखिए कुछ महत्वपूर्ण रिमार्क में लिखे हुए हैं और कुछ जो डेट है महत्वपूर्ण डेट के बारे में बताई गई है। तो रिमार्क में देखिए यहाँ पर दिया हुआ है sharing of data, centre mapping and generation of hall ticket. ठीक है, यह कब से कब प्रोसेस में होगी, तो यह बारह चार से चौदह चार दो हज़ार बाईस तक, और यह जो है DGT के अंडर प्रोसेस में होगी। और जो एडमिट कार्ड जो डाउनलोड आप कर पाएंगे, आपका एग्ज़ाम से जो है दस दिन पहले से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। आपका एग्ज़ाम जो होगा तीन फेज में होगा, phase one, phase two, phase three, जिसका जो डेट है क्रमशः दिया हुआ है। और यह जो एग्ज़ाम होगी पच्चीस चार से शुरू होकर के सत्रह पाँच दो हज़ार बाईस तक होगी। इसके बाद जो रिजल्ट का डिक्लेरेशन है वो सेकेंड वीक जून 2022 तक इसका रिजल्ट भी डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो यह अपडेट जो थी दूसरा बड़ा अपडेट थी। तो ये दोनों अपडेट के बारे में अगर आपको कोई डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं आपका रिप्लाई करने का प्रयास करूंगा। इसके अलावा आप अपने आईटीआई कॉलेज से एक बार ज़रूर संपर्क कर लीजिएगा, ठीक है। और इसका पीडीएफ हम अपने टेलीग्राम पर दे देते हैं, Teligram Group का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप ये दोनों पीडीएफ को वहाँ से मेरे टेलीग्राम पर से डाउनलोड कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बाय बाय, जय हिंद।